नमस्कार दोस्तों, Ashoka digital Guru online platform पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। दोस्तों आज हम दशमलव संख्याओं को भिन्न में बदलना सीखेंगे। दशमलव संख्या को भिन्न में कैसे बदला जाता है, कौन कौन सी दशमलव संख्याएं होती हैं, किस प्रकार से उनको भिन्न में बदला जाएगा, वो सारी चीज़ आज हम इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो आपको संख्या दशमलव संख्या इस प्रकार की मिल सकती है जीरो पॉइंट चार, दूसरा आपको मिल सकता है जीरो पॉइंट चार बार, ठीक है। तीसरी संख्या आपको मिल सकती है जीरो पॉइंट एक दो तीन और केवल तीन के ऊपर बार है। तो ये तीन प्रकार की संख्या आती है जिन्हें एग्जामिनर आपको भिन्न में बदलवाता है। एक ये, दूसरी ये और एक ये। इन्हें बोलते हैं दोस्तों शांत दशमलव संख्या, इन्हें बोलते हैं दोस्तों शुद्ध आवर्ती अशांत दशमलव संख्या और इन्हें बोलते हैं दोस्तों मिश्रित आवर्ती अशांत दशमलव संख्या। इन दशमलव संख्याओं को भिन्न में कैसे बदलते हैं, बटा में नौ क्यों लगाते हैं, बटा में जीरो क्यों लगाते हैं, वो सारी चीज़ें आज मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर आपको x बराबर जीरो पॉइंट चार दिया हुआ है और आपको कहा जाए कि इसे भिन्न में बदलो, तो सभी लोग इसे चार बटा दस लिख देते हैं। बताओ भाई, ऐसे करते हैं कि नहीं? अब बात यह है कि बटा में दस क्यों लगाया जाता है, बटा में दस ही क्यों लगाया भाई, चार नहीं लगाया, पाँच नहीं लगाया, दस ही क्यों लगाया, एक जीरो ही क्यों लगाया? तो उसका कारण जानिए दोस्तों। देखो जैसे ही है जीरो पॉइंट चार, अब इस संख्या को अगर मैं ऊपर नीचे दस से गुणा कर दूं तो कोई दिक्कत है क्या भाई? किसी भी संख्या को ऊपर नीचे एक ही संख्या से गुणा कर सकते हैं। ऊपर नीचे हमने इसे दस से गुणा किया तो ऊपर हो गया चालीस और नीचे हो गया बटा में दस। लेकिन एक के बाद क्या लगेगा दोस्तों, दशमलव। अब एक के बाद दशमलव लगेगा, आप दशमलव लगा दो यहाँ। जैसे ही आपने एक के बाद दशमलव लगाया तो आपकी संख्या बन गई चार बटा दस, क्योंकि दशमलव के बाद यदि केवल जीरो है तो आप उस जीरो को लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये संख्या हो गई चार बटा दस। इसी प्रकार दोस्तों यदि आपकी संख्या है जीरो पॉइंट एक दो और आपको कहा जाए कि इसे भिन्न में बदलो, इसे भिन्न में बदलो, फ्रैक्शन में बदलो, तो दोस्तों आप क्या करोगे, इसे बारह बटा सौ लिखेंगे, क्योंकि ऊपर नीचे किससे गुणा करना है हमारा, सौ से। जैसे ही ऊपर वाली संख्या को मैं सौ से गुणा करूंगा भाई, तो बताओ ये जो दशमलव है ये दो अंक आगे खिसक जाएगा कि नहीं, दो अंक दाईं ओर खिसक जाएगा कि नहीं, दो अंक राइट साइड खिसक जाएगा कि नहीं। तो ये राइट साइड जाएगा तो क्या बचेगा, केवल बारह और डिवाइड बाई हंड्रेड। तो ये आपका आंसर हुआ बारह बटा सौ। तो ये तो शांत दशमलव संख्या है जिसे हर कोई भिन्न में बदल सकता है। कहा जाता है कि दशमलव के नीचे एक लिखो, उसके बाद जितने अंक है उतने जीरो लगा दो। ठीक है दोस्तों, लेकिन हम बात कर रहे हैं कि बार वाली संख्याएं आ जाएं, जिस प्रकार प्रश्न आया कि x बराबर जीरो पॉइंट चार बार, आपको कहा जाए कि x बराबर जीरो पॉइंट चार बार और कहें कि इसे भिन्न में बदलो। दोस्तों इसे भिन्न में बदलना है तो आप लिख देंगे x बराबर चार बटा नौ, चार बटा नौ। जितने अंकों पे बार है, जितने अंकों पे बार है नीचे उतने ही नौ लगा दो दोस्तों, जितने अंकों पे बार उतने ही क्या लगा दो, नौ। ये संख्या आपकी हो गई चार बटा नौ, जिसे आप सोल्व करेंगे तो पॉइंट चार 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 ही मिलेगा। बार का मतलब है दशमलव के बाद संख्या का बार बार आना, अनंत बार आना, ये ही दोस्तों बार का मतलब होता है। तो जब आप चार में नौ का भाग देंगे, चार में नौ का भाग देंगे, मैंने कहा कि जीरो पॉइंट चार बार को हम चार बटा नौ लिख सकते हैं। चेक करते हैं क्या ये पॉइंट चार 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 ही आता है क्या। तो देखो भाई इसमें नौ का भाग दिया, अब नौ का भाग जाता नहीं है तो सबसे पहले तो दशमलव लगाओ, यहाँ जीरो लगा लो, नौ चौक छत्तीस, भाई कितना बचा चार। अब देखो भाई फिर जीरो, फिर नौ चौक छत्तीस, और बताओ इस प्रकार ये चलता रहेगा कि नहीं चलता रहेगा। अब बताओ ये कहाँ तक जाएगा भाई, अनंत तक जाएगा, और यही तो है जीरो पॉइंट चार बार, इसी को तो कहते हैं जीरो पॉइंट चार बार। इसका मतलब जो हमने चार बटा नौ लिखा, यानी चार में जब हमने नौ का भाग दिया तो हमें पॉइंट चार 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 ही मिला, और वो भी कितने बार मिला, अनंत बार मिला, इसलिए इसे कहते हैं जीरो पॉइंट चार बार। अब हम ये प्रूव कैसे करेंगे कि बटा में नौ ही लगाना है। देखो इसको जानो भाई, बहुत ही अच्छी चीज़ है, एक बार जानेंगे। देखो x बराबर जीरो पॉइंट चार बार आपको दिया है, इसका मतलब है कि x बराबर जीरो पॉइंट चार चार चार, और ये कितने बार है, अनंत बार है। ये संख्या हमें दी गई है। अब भाई मैंने कहा कि ये जो इक्वेशन आपको दिख रही है इसको दोनों तरफ दस से गुणा कर दो। किसी भी समीकरण को हम दोनों तरफ एक ही संख्या से गुणा कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। दोनों तरफ दस से गुणा करने पर आपने जब इसे दोनों तरफ दस से गुणा किया, दस को एक्स से गुणा किया, आपको मिला भाई दस एक्स। जब आप किसी भी जीरो से दशमलव वाली संख्या को गुणा करते हैं तो आपको पता है कि दशमलव एक अंक दाईं ओर खिसक जाता है। तो दोस्तों ये हो गया चार पॉइंट दशमलव एक अंक दाईं ओर खिसक गया। जैसे ही ये दशमलव यहाँ से यहाँ जाएगा तो ये पॉइंट यहाँ चला गया, तो ये आ गया चार पॉइंट चार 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 की अपने पास कमी नहीं है भाई, अनंत है।
ये आ गया दोस्तों। अब देखो दस एक्स बराबर चार पॉइंट चार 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 हो गया और एक हमें दिया गया था x बराबर पॉइंट चार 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 पॉइंट चार चार चार, ये x का मान है। अब आपको पता है कि दस एक्स बराबर चार और इसको मैं लिख सकता हूँ प्लस पॉइंट चार चार चार। देखिए दोस्तों इसका मतलब यही तो है कि चार तो है पूरा पूरा और उसके साथ जुड़ा हुआ है कौन, पॉइंट चार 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 चार। तो उसी बात को खोल के लिखा है मैंने कि चार प्लस में पॉइंट चार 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 लिख दिया। अब एक बात बताओ मुझे, ये किसका मान है? ये देखिए पॉइंट चार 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 किसका मान है, एक्स का। तो इसकी जगह मैं एक्स लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं। तो बताओ दस एक्स बराबर चार प्लस में एक्स हो गया, ये एक्स इधर आएगा। अब दस एक्स में से एक एक्स माइनस करोगे तो क्या हो गया भाई, नौ एक्स, और नौ एक्स बराबर में हो गया चार, तो एक्स बराबर हो गया चार बटा नौ। तो इस प्रकार से बटा में आता है नौ। दोस्तों ये आपको एग्जाम में करना नहीं है, लेकिन ये नौ आया कहाँ से वो बात मैंने आपको बताई है। अब परीक्षा में इन प्रश्नों को कैसे करना है वो मैं आपको सिखा रहा हूँ, ध्यान से देखेंगे। एक प्रश्न इससे जरूर आएगा, चाहे आप रीट का एग्जाम दें, आप दिल्ली पुलिस का एग्जाम दें, कोई भी एग्जाम देंगे तो आपको एक क्वेश्चन जनरली ये देखने को मिलता ही है। तो देखिए प्रश्न आया x बराबर जीरो पॉइंट एक तीन बार, पॉइंट एक तीन बार, कहेगा कि इसे भिन्न में बदलो। किसमें बदलो, भिन्न में बदलो। अब दोस्तों इसे भिन्न में बदलना है आपको, तो जितने अंकों पे बार है नीचे उतने ही नौ लगा दो। दो अंकों पे बार था तो नीचे दो नौ लगा दो, उत्तर आ गया तेरह बटा निन्यानवे। यही इसका आंसर है। अगला क्वेश्चन एक बार फिर लिखता हूं मैं, देखिए दोस्तों एक बार फिर से देखेंगे आप इसे। देखो x बराबर जीरो पॉइंट तीन चार के ऊपर बार, दो अंकों पे बार है, कुछ नहीं करना, तीन चार लिखो, दशमलव भी हट जाएगा, बार भी हट जाएगा, बटा में नौ लगा दो तो उत्तर आया चौंतीस बटा निन्यानवे, तीन चार बटा नौ नौ। समझ में आया होगा, जितने अंकों पे बार है नीचे उतने ही नौ लगा दो, फिर बार भी हटा दो और दशमलव भी हटा दो। एक बार फिर से देखेंगे, एक और एग्जांपल ले रहा हूं मैं कि जीरो पॉइंट एक तीन चार और इन तीनों के ऊपर लगा हुआ है दोस्तों बार।
प्रश्न ने कहा कि इसे भिन्न में बदलो, आपको कुछ नहीं करना, एक तीन चार लिखना है, जितने अंकों पे बार है नीचे उतने ही नौ लगा दो भाई। तीन अंकों पे बार था तो तीन आ जाएंगे नौ, यही आपका आंसर है। अब बताओ कोई भी दशमलव संख्या वो भी बार वाली संख्या आती है तो उसे भिन्न में बदल दोगे कि नहीं बदल दोगे? जितने अंकों पे बार होगा नीचे उतने ही नौ लगा दो, दशमलव भी हटा दो, बार भी हटा दो, सब हट जाता है। क्यों हटता है वो बात मैं आपको समझा चुका। ओके दोस्तों, अब देखिए एक बात मैं आपको और समझाना चाहता हूँ, पहले उसे समझेंगे। मैंने कहा कि भाई एक पॉइंट तीन, इसका मतलब क्या है दोस्तों? एक पॉइंट तीन का मतलब ये होता है कि साहब एक तो पूरा का पूरा है और प्लस में उसमें पॉइंट तीन जुड़ा हुआ है। बताओ इसका मतलब यही है क्या? मैंने कहा कि भाई तीन पॉइंट छः सात का मतलब क्या है? आप कहोगे कि गुरुजी तीन तो है कंप्लीट, पूरा का पूरा है, और प्लस में उसमें कितना जुड़ा हुआ है? पॉइंट छः सात जुड़ा हुआ है। बताओ सही बात है कि नहीं? ओके, अब देखो एक बात समझते हैं कि मान लो प्रश्न ऐसा आया जीरो पॉइंट चार तीन बार, तब तो आप लिख दोगे कि गुरुजी तैतालीस बटा निन्यानवे, दो अंकों पे बार था, दो आ गए नौ, आपका आंसर आया तैतालीस बटा निन्यानवे। लेकिन ये जो मैं जीरो लिख रहा हूं, अगर यहाँ पे कोई अंक या कोई संख्या आ गई तो क्या करेंगे? जैसे प्रश्न आ गया दो पॉइंट तीन दो बार, अब क्या करेंगे भाई? अब आपको पता है कि ये दो तो है पूरा पूरा, बताओ है कि नहीं? अभी जाना आपने, प्लस में कितना जुड़ा हुआ है इसमें? पॉइंट तीन दो बार इसके साथ जुड़ा हुआ है भाई, सही है कि नहीं है? दो तो है पूरा का पूरा, प्लस में है पॉइंट तीन दो बार। अब मुझे एक बात बताओ, क्या पॉइंट तीन दो बार को आप भिन्न में नहीं बदल सकते क्या? बदल सकते हैं। दो प्लस में बत्तीस बटा निन्यानवे, दो अंकों पे बार है तो नीचे दो नौ आ गए, बार भी हट गया, दशमलव भी हट गया, तो आपने ये लिखा। लेकिन ये तो ऑप्शन में नहीं मिलेगा भाई, इसके आगे का भी सॉल्यूशन होगा। तो इसे अब हम सोल्व करते हैं। तो निन्यानवे को दो से गुणा करना है और उसमें बत्तीस क्या करना है, जोड़ना है। दोस्तों देखो अब आप इसे सोल्व करेंगे तो ये जो प्लस होता है इसको आप सही भी बोल सकते हैं। सही का मतलब जैसे इस प्रकार लिख सकते हैं, दो सही बत्तीस बटा निन्यानवे, ठीक है। और इसे सोल्व करेंगे तो आपका आंसर क्या आएगा, निन्यानवे दूनी एक सौ अट्ठानवे, एक सौ अट्ठानवे में जब बत्तीस आप जोड़ेंगे तो आपका आंसर आएगा दो सौ तीस बटा में निन्यानवे, यही आपका आंसर है। तो दोस्तों जब कभी भी दशमलव से पहले कोई संख्या आ जाए, कोई संख्या आ जाए तो आप उसे इस प्रकार से सोल्व करेंगे।
मुझे पता है कि इतना समय एग्जाम में हमें नहीं मिलेगा, अभी मैं तरीका बताऊंगा, ये कैलकुलेशन आपको नहीं करनी, लेकिन समझाने के लिए ज़रूरी है कि ये है क्या। एक बार फिर से एक प्रश्न को समझते हैं, फिर आपको बताएंगे कि एग्जाम में इसे कैसे करना था। देखिए भाई, अटेम्प्ट कैसे करना था वो अभी बताएंगे। देखो दोस्तों, फिर से लिखता हूँ मैं। मैंने लिखा कि प्रश्न आया एक पॉइंट एक दो और चार के ऊपर लगा हुआ है बार। प्रश्न ने कहा कि इसे भिन्न में बदलो। इसे किस में बदलो भाई? भिन्न में। आपने कहा कि ठीक है गुरुजी, ये एक तो पूरा का पूरा आ गया, प्लस में कौन है साथ में पॉइंट एक दो चार, इनके ऊपर लगा हुआ बार। अब बताओ पॉइंट एक दो चार इनके ऊपर बार है तो इसे एक दो चार बटा नौ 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 लिख सकते हैं कि नहीं? तीन अंकों पे बार है तो तीन आ गए नौ, और साथ में कौन जुड़ा हुआ है भाई? एक। और बताओ इसे सोल्व करेंगे तो क्या लिखेंगे? एक सही एक सौ चौबीस बटा नौ सौ निन्यानवे। ये कैलकुलेशन आपको करनी है। अब इसी में तो लगता है समय। देखो भाई नौ सौ निन्यानवे को एक से गुणा किया नौ सौ निन्यानवे, नौ सौ निन्यानवे में जब आप एक सौ चौबीस जोड़ेंगे तो आएगा आपका कितना भाई? एक एक दो और तीन डिवाइड बाई नाइन नाइन नाइन। ये आपका आंसर आ गया ग्यारह सौ तेईस बटा नौ सौ निन्यानवे। समझ में आ गया क्या? अब देखिए इसी को आपको जब एग्जाम में करना है तो कैसे करोगे दोस्तों? ये इस प्रकार से प्रश्न आएगा। प्रश्न कहेगा कि इसे भिन्न में बदलो। अब इसे भिन्न में बदलने के लिए आपको क्या करना है, ये पूरी की पूरी संख्या, ये पूरी की पूरी संख्या यहाँ से कैसे लिख दो, एक एक दो चार, कंप्लीट संख्या लिख दी भाई। इसमें से घटाओ जिस पे बार नहीं है, बार किस पे नहीं है, एक पे, एक कर दो माइनस, माइनस कर दो एक, और बटा में कर दो भाई जितने अंकों पे बार है उतने लगा दो नौ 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 और नौ। बताओ आपका answer one one two three divide by nine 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 आया कि नहीं आया? देखो ये और ये सेम ही है क्या? तो अब आगे से आपको ये काम नहीं करना, आपको ये करना है डायरेक्ट एग्जाम में इस प्रकार से आपको इसे करना है। देखिए अब एक और प्रश्न मैं लिखता हूँ। मैंने लिखा भाई तेरह पॉइंट छः सात, इन दोनों के ऊपर आया बार। अब इसे जब आप भिन्न में बदलेंगे तो क्या करेंगे भाई, देखिए आप करेंगे कि गुरुजी ऐसे कैसे से लिख देंगे एक बार तेरह सौ सड़सठ लिख दिया भाई। इसमें से घटाओ जिस पे बार नहीं है, बार किस पे नहीं है, तेरह पे, तेरह घटा दो भाई, ये लो थर्टीन डिवाइड बाई जितने अंकों पे बार है उतने लगा दो नौ, भाई दो अंकों पे बार है दो आ गए नौ, ये लो साहब। अब इसे घटाओ सात में से तीन गया, कितना बचा भाई? चार। छः में से एक गया, कितना बचा भाई? पाँच। और ये तीन और ये एक, ऐसे के ऐसे तेरह सौ चौवन, तेरह सौ चौवन बटा में आ गया निन्यानवे। यही आपका आंसर है। अब मैं समझता हूँ कि ऐसा कोई क्वेश्चन अगर एग्जाम में आता है तो आप कर देंगे। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है भाई, जितने अंकों पे बार उतने लगाने हैं नौ। अगर बार से पहले कोई संख्या आती है तो वो संख्या उसमें जुड़ जाएगी, ठीक है। और इसको सोल्व करने का तरीका ये है कि पहले पूरी की पूरी संख्या लिखो तेरह सौ सड़सठ, उसमें से घटाओ जिस पे बार नहीं है, तेरह पे बार नहीं है, तेरह घटा दिया, बटा में दो अंकों पे बार था, दो लगा दिए नौ। ठीक है भाई। अब देखिए, ये तो बात थी आपकी कि जब दशमलव के बाद आने वाली सभी अंक, जितने भी अंक आ रहे हैं दशमलव के बाद, उन सभी अंकों पे क्या आ रहा है, बार आ रहा है। अब कुछ ऐसी दशमलव संख्याएं भी आती हैं जिसमें दशमलव के बाद सभी अंकों पे बार नहीं आता, कुछ पे तो बार आ जाता है, कुछ पे नहीं आता। ऐसी दशमलव संख्या को क्या कहते हैं, उनको बोलते हैं मिश्रित आवर्ती दशमलव संख्या। तो अगर कोई एग्जाम में क्वेश्चन मिश्रित आवर्ती दशमलव संख्या से आएगा तो उसे आप कैसे सोल्व करेंगे, देखिए समझते हैं। देखिए दोस्तों, मिश्रित आवर्ती का एक, एक एग्जाम्पल लेते हैं हम कि जीरो पॉइंट तीन और सात, यहाँ बार लगा हुआ है सात पे, किस पे भाई, सात पे। देखो पॉइंट तीन, तीन पे बार नहीं है, सात पे बार है। जब दशमलव के बाद, जब दशमलव के बाद सभी अंकों पे बार हो उसे तो बोलते हैं शुद्ध आवर्ती, शुद्ध आवर्ती। और जब दशमलव के बाद कुछ अंक छोड़कर फिर बार लगा हुआ, कुछ अंकों पे बार है कुछ पे नहीं है, कुछ अंक छोड़कर फिर बार लगा हुआ हो तो उसे बोलते हैं दोस्तों मिश्रित आवर्ती। तो ये जो एग्जाम्पल हमारे सामने है ये मिश्रित आवर्ती का है। और मिश्रित आवर्ती का प्रश्न ये जो है इसे आप भिन्न में कैसे बदलेंगे। एग्जाम में क्वेश्चन आया कि x is equal to zero point three seven seven के ऊपर बार है और कहा कि इसे फ्रैक्शन में बदलो, तो आप इसे कैसे फ्रैक्शन में बदलेंगे। देखिए दोस्तों क्या करना है आपको, ये पूरी की पूरी संख्या ऐसे कैसे लिख देनी है, ठीक है। इसमें से घटाओ जिस पे बार नहीं है, बार किस पे नहीं है भाई, तीन पे, तीन इसमें से घटा दो, बटा जितने अंकों पे बार है उतने लगा दो नौ। भाई ये काम तो हमने पिछली दशमलव संख्या में भी किया था, पहले पूरी की पूरी संख्या लिखी, जिस पे बार नहीं है उसे माइनस किया, जितने अंकों पे बार था उतने लगाए नीचे नौ। यहाँ पे आपको एक और काम करना है, और काम ये करना है कि दशमलव के बाद, ध्यान से सुनना इस बात को, दशमलव के बाद जितने अंकों पे बार नहीं है नीचे उतने जीरो भी आएंगे। दशमलव के बाद जितने अंकों पे बार नहीं है नीचे उतने क्या आएंगे, जीरो भी आएंगे। अब बताओ दशमलव के बाद कितने अंकों पे बार नहीं है, एक पे नहीं है, तो एक क्या आएगा, जीरो। तो आपका आंसर हो गया सैंतीस में से तीन गया तो आपका बचा चौंतीस बटा नब्बे, तो आपका आंसर आया चौंतीस बटा नब्बे। अब देखिए दोस्तों, ये कैंसिल हो रहा है दो से, वो काम आप करेंगे, ठीक है। कैंसिल नहीं हो रहा तो ठीक है, यही आंसर है, कैंसिल हो रहा है तो कैंसिल करना भाई, दो से काटा सत्रह, ठीक है, और इसको दो से काटा फोर्टी फाइव, तो आपका आंसर सत्रह बटा पैंतालीस। नहीं काटेंगे तो ये आंसर है। अगर आपको कैंसिल किया हुआ ऑप्शन में सिंपलेस्ट फॉर्म में यदि ऑप्शन मिलता है तो ये मिलेगा, ठीक है दोस्तों। एक और एग्जाम्पल हम लेते हैं मिश्रित का, जिसमें सभी पे बार नहीं होगा, कुछ पे बार होगा, कुछ पे बार नहीं होगा, उसे कैसे बदलेंगे देखिए। देखो भाई, जीरो पॉइंट तीन चार पाँच और चार पाँच के ऊपर लगा हुआ है बार। देखो इसे किस प्रकार आप भिन्न में बदलेंगे, तो जब आप इसे भिन्न में बदलेंगे तो सबसे पहले पूरी की पूरी संख्या लिख देंगे, तीन चार पाँच लिख दिया भाई। इसमें से घटाओ, जिस पे बार नहीं है, किस पे बार नहीं है, तीन पे बार नहीं है, तीन घटा दो भाई, बटा जितने अंकों पे बार उतने लगा दो नौ, भाई दो अंकों पे बार है, दो आ गए नौ, जितने अंकों पे बार नहीं है उतने लगाओ जीरो, एक अंक पे बार नहीं है एक लगा दो जीरो, तो जो आपका आंसर आएगा वो आएगा भाई तीन सौ पैंतालीस में से तीन गया तो आया तीन सौ बयालीस डिवाइड बाई नाइन नाइन जीरो। ये भी दो से कैंसिल हो रहा है, ये नौ से भी कैंसिल हो रहा है, ये दो से भी कैंसिल हो रहा है, तो जितना कैंसिल होगा वो कैंसिल आपको करना है। ओके, कर लेते हैं एक बार, करके देख लो किस किस से कैंसिल हो रहा है। देखिए भाई, सबसे पहले तो मैं इसे नौ से काटता हूँ। देखो नौ तीन सत्ताईस, ठीक है, सत्ताईस के बाद सात बच गया, नौ अंठे बहत्तर, ठीक है, नौ से इसे काटेंगे तो नौ एकम नौ, नौ एकम नौ और जीरो, यानी अड़तीस बटा एक सौ दस। और यदि आप इसे भी काटेंगे तो ये दो से कैंसिल हो रहा है, तो ये हो गया उन्नीस बटा ये हो गया पचपन, तो आपका आंसर आया उन्नीस बटा पचपन। समझ में आ गया होगा। तो ये था आपका मिश्रित मिश्रित दशमलव संख्या, यानी दशमलव के बाद सभी पे बार नहीं लगे तो ऐसे करना है, ठीक है। अब आप देख रहे हैं कि जितने भी एग्जाम्पल हम कर रहे हैं दशमलव से पहले क्या आ रहा है, जीरो, लेकिन इसमें भी तो वो एग्जाम्पल आ सकता है जिसमें दशमलव से पहले जीरो नहीं होगा, कोई संख्या होगी, कोई अंक होगा, तो उसे किस प्रकार से बदलेंगे एक बार देखिए। देखिए भाई समझिए, मान लो प्रश्न ऐसा आ गया एक पॉइंट तीन और पाँच, और पाँच के ऊपर लगा हुआ है बार। अब बताओ दोस्तों इसे किस प्रकार से भिन्न में बदलेंगे, तो सुनो, ये जो भी संख्या है ये ऐसे कैसे लिख दो, वन थ्री फाइव, इसमें से माइनस करो जिस पर बार नहीं है। अब बार एक पे भी नहीं है, तीन पे भी नहीं है, तो क्या एक माइनस करें या केवल तीन माइनस करें या पूरा का पूरा ये थर्टीन यानी ये तेरह माइनस करें। तो दोस्तों पूरा का पूरा तेरह माइनस आपको यहाँ करना है, थर्टीन पूरा का पूरा माइनस कर दो, डिवाइड बाई जितने अंकों पे बार उतने लगेंगे नौ। कितने अंकों पे बार है भाई? एक अंक पे, तो एक आएगा नौ, और जितने अंकों पे बार नहीं उतने आएंगे जीरो। अब दोस्तों यहाँ दो जीरो लगाओगे कि एक जीरो लगाओगे? यहाँ पे केवल एक जीरो आएगा। मैंने कहा कि दशमलव के बाद जितने अंकों पे बार नहीं, जीरो उनके लिए ही आता है। तो दशमलव के बाद कितने अंकों पे बार नहीं है? एक पर, इसलिए एक ही जीरो आएगा। तो ये आपका आंसर है। अब बताओ, पाँच में से तीन गया तो दो बचा भाई, तीन में से एक गया तो भी दो बचा, और ये एक आपका है ही। तो आंसर आया एक सौ बाईस बटा नब्बे। ये फिर दो से कैंसिल हो रहा है, इसे आप कैंसिल कर लेंगे, दो छः की बारह, दो एकम दो, ठीक है, और ये पैंतालीस दूनी नब्बे, तो आपका आंसर है sixty one divide by forty five. ये आपकी भिन्न हो गई। तो यदि दशमलव से पहले कोई संख्या पे बार नहीं आए तो आप इस प्रकार से करेंगे। देखो यहाँ दशमलव से पहले भी एक संख्या आई है, यहाँ पे बार नहीं है और इस पे बार है, तो इनको किस प्रकार से भिन्न में बदलेंगे वो आपने देखा। अब एक और एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूँ। मान लो प्रश्न ऐसा आ गया बारह पॉइंट छः सात और सात के ऊपर आ गया बार, तो इसे किस प्रकार से आप भिन्न में बदलेंगे। देखिए दोस्तों, आप पहले पूरी की पूरी संख्या लिखो, एक दो छः और सात, इसमें से माइनस कर देंगे जिस पे बार नहीं है, बार नहीं है, एक दो छः पे ये कर दिया, और डिवाइड बाई जितने अंकों पे बार उतने लगाओ नौ, एक अंक पे बार था एक लगा दिया नौ, जितने अंकों पे बार नहीं उतने लगाओ जीरो, लेकिन दशमलव के बाद जितने अंकों पे बार नहीं जीरो सिर्फ उनके लिए आता है, तो दशमलव के बाद केवल एक अंक पे बार नहीं है तो एक आएगा जीरो। अब आप इसे सोल्व करेंगे। देखिए दोस्तों, सात में से छः गया एक बचा, छः में से दो गया चार बचा, दो में से एक गया एक बचा, और ये भी आपका एक है, और डिवाइड बाई नाइन्टी, ये ही आपका आंसर है। तो अब कोई भी दशमलव संख्या बार वाली यदि आएगी तो आप उसे भिन्न में बदल सकते हैं, ठीक है। तो ये था कि दशमलव संख्याओं को भिन्न में कैसे बदलें। अब चाहे दशमलव के बाद सभी पे बार आए उन्हें कैसे बदलते हैं, या दशमलव के बाद कुछ अंक छोड़कर बार आए तो उन्हें कैसे बदलते हैं, या दशमलव से पहले भी कुछ संख्या आ जाए बाद में भी कुछ संख्या आ जाए उन्हें कैसे बदलते हैं, वो सारा मैंने बताया। अब इनका पैटर्न क्या बनता है वो पैटर्न मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए दोस्तों, कि जैसे आपको मिला zero point A B C, तीनों पे बार है, तो दोस्तों इसे हम लिखेंगे ए बी सी, तीन अंक हैं, तीनों पे बार है तो तीन लगा दो नौ। पहली बात, अगर इस प्रकार का प्रश्न आएगा तो आपको ऐसे करना है। दूसरी बात मैंने आपको क्या बताई, देखिए दूसरी बात मैंने आपको बताई कि यदि जीरो की जगह कोई अंक आ जाए, मान लो यहाँ पे आ गया x point A B C और तीनों के ऊपर बार है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, ये पूरी की पूरी संख्या लिखनी है एक्स ए बी और सी, इसमें से माइनस करना है जिस पे बार नहीं है, एक्स पे बार नहीं है एक्स माइनस कर दो, डिवाइड बाई जितने अंकों पे बार उतने लगा दो नौ, ये आपका आंसर भाई। तीन अंकों पे बार है, तीन लगा दिया। तो दोस्तों ये जो दोनों संख्याएं आपको दिख रही हैं इनका नाम है आवर्ती आसान दशमलव संख्या। और आवर्ती की भी बात करूँ कि कौन सी आवर्ती है, तो नाम है इसका शुद्ध आवर्ती। कौन सी आवर्ती भाई? शुद्ध आवर्ती। ठीक है, अब आगे आपको मिश्रित आवर्ती का कोई एग्जाम्पल मिलता है, यानी ऐसा मिलता है कि जीरो पॉइंट ए बी और सी, भाई बी सी पे तो बार है और ए पे बार नहीं है, तो इसे आप कैसे लिखेंगे वो देखिए। तो आप लिखेंगे कि साहब पहले पूरा का पूरा ए बी सी लिखा, ए पे बार नहीं है तो माइनस ए किया, दो अंकों पे बार है तो दो लगाए नौ, और भाई दशमलव के बाद एक अंक पे बार नहीं है तो एक लगाया जीरो, इसे बदलेंगे आप इस प्रकार से। ठीक है दोस्तों, और एक लास्ट बात जो हमने सीखी आज वो ये थी कि भाई जीरो की जगह भी कोई अंक आ जाए, मान लो ये आ गया एक्स पॉइंट ए बी और सी और इन पे है बार, अब इसे कैसे बदलेंगे? सबसे पहले तो ये पूरी की पूरी संख्या आपको लिखनी है एक्स ए बी सी। ठीक है, इसमें से माइनस करना है जिस पे बार नहीं है, बार एक्स और ए पे नहीं है तो ये एक्स और ए हटाना है, दो अंकों पे बार है तो दो लगाने हैं नौ दोस्तों, और एक अंक पे बार नहीं है, दशमलव के बाद एक अंक पे बार नहीं है तो एक लगाना है जीरो। तो ये आपका हो गया देखो ये चार बातें मैंने आपको बताई है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट आपके लिए कि कोई भी दशमलव संख्या यदि आती है उसे आप भिन्न में बदलेंगे तो इस प्रकार से बदलेंगे, ठीक है। तो आज मैंने आपको सिखाया कि दशमलव संख्याओं को भिन्न में कैसे बदलते हैं। अगली क्लास में इन दशमलव संख्याओं का जोड़, एडिशन, इनका घटाना और इनका गुणा, ये सब हम अगली क्लास में सीखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।